सबसे बढ़िया दिन कौन सा रहा है?
सो, सबसे अच्छा दिन जो था मार्केट का उसके बारे में भी बात करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
ये था मई 18 2009 ठीक है मैं बता 2009 इस दिन मार्केट में ऊपर के सर्किट लगे थे दो।
मैं अठारह दो हजार नौ ओके अठारह में दो हजार। अच्छा
सत्रह टका Nifty बढ़ा था।
दो दिन में एक एक दिन में एक दिन में सेवनटीन परसेंट।
दो एक दिन में सर एक दिन में 17 परसेंट। अब आप सोचिए कि उस दिन
अच्छा दस परसेंट और पाँच परसेंट के दो सर्किट लगे राइट राइट।
सर्किट लगे थे। और उस दिन मैं आपको बताऊँ कि आप इस मार्केट में इन्वेस्ट नहीं होते।
हम्म
क्योंकि क्या था पहली चीज़ थे आप 2008 के बेयर मार्केट से निकल रहे थे।
हम्म
2008 वो मार्च तक ऑफ़ 2009 तक बहुत बड़ा मार्केट बेयर मार्केट था। 2000 मई में दो महीने बाद बहुत मंदी का माहौल था। थोड़ा मार्केट बाउंस हुआ था बट मंदी का माहौल एक पैनिक बहुत था फिर भी। इस समय इलेक्शन हुई थी जो है नेशनल इलेक्शन और उस टाइम यूपीए टू आई थी। UPA one if to put it was Manmohan Singh की सरकार पहली वाली और उसमें लेफ़्ट पार्टीज़ का बहुत बोलबाला था।
यस हम्म
अब इलेक्शन हुआ। इलेक्शन के पहले एक जो पेसिमिज्म बेयर मार्केट से निकल रहे हैं सबकी सोच ये थी कि यूपीए टू में फिर से खिचड़ी सरकार आएगी फिर से लेफ़्ट पार्टीज़ का इनफैक्ट वोट शेयर बढ़ेगा और ये बात हो रही थी कि मायावती प्राइम मिनिस्टर बनेगी।
करेक्ट। हाँ ये बात सही थी। यस मुझे याद आ गया। फ्लैशबैक में ले गए आप एकदम बिल्कुल।
बिल्कुल।
हाँ
और उस समय इन्वेस्ट छोड़ो लोग तो शॉर्ट करके बैठे थे बाज़ार।
हाँ बात सही।
और अगली दिन जब मार्केट खुला सर्किट टू सर्किट हाँ तो आप सोचिए कि इस सिचुएशन में आप कितने लाइकली थे कि आप इन्वेस्ट करो।
हम्म दो सर्किट बैक टू बैक लगे। हम्म
लोग बोल रहे नहीं यार सेटल होने दो क्लैरिटी आने दो गवर्नमेंट बने दो फिर डालेंगे।
करेक्ट।
बट मार्केट तो सत्रह टका बढ़ गई। सो ये जो डेज़ होते हैं
सत्रह टका रिटर्न सर दो साल का रिटर्न एक दिन में हो जाता है। स्टॉक्स के लिहाज से देखो तो और भी ज़्यादा।
और सर अनिल सर एक्चुअली मैं बताऊँ बहुत से लोग शॉर्ट थे बहुत से अच्छे अच्छे ट्रेडर शॉर्ट थे मार्केट में।
My God.
Because अगर थर्ड अगर ये बन जाती तो मार्केट सबको डर था कि वापस सर्किट लग जाता।
हम्म
क्योंकि पिछले यूपीए वन में मार्केट नीचे सर्किट लगा था तो सबके दिमाग में वो था।
लगा ही था। करेक्ट करेक्ट।
सो, मैं सिर्फ़ ये कहना चाहता हूँ कि ये जो बेस्ट रिटर्न आते हैं ना ये उस समय आते हैं जब as a investor we are least likely to be invested और ये प्रिडिक्ट करना इंटेलेक्चुअली सब आसान है यहाँ पे चार्ट बनाना आसान है बट आप जब फिजिकली वहाँ पे हो गए ना आपका हाथ नहीं चलेगा।
हम्म नहीं नहीं लेकिन इसमें एक चीज़ जो आप कह रहे हैं वो बात मैं भी।